नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन और लो आए चुनाव में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं चुनावी खबरों का सफर राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी और वरिष्ठ पत्रकार प्रकाश भंडारी जी के साथ। आइए सबसे पहले देखते हैं इलेक्शन न्यूज। हम बात कर रहे हैं टॉप टेन हॉट सीटों की, लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर आपको बताते हैं। विधानसभा चुनाव में मतदान से ठीक पहले प्रदेश के बेरोजगारों ने कांग्रेस पार्टी को समर्थन देने का फैसला किया है। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय पर बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रतिनिधियों ने राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी और पीसीसी चीफ से मुलाकात की और पार्टी को समर्थन देने की घोषणा की। बेरोजगारों ने बताया कि कांग्रेस पार्टी ने रीट शिक्षक सहित सभी, सभी लंबित भर्तियों को जल्द से जल्द पूरी करवाने और हर साल सभी विभागों में रिक्त होने वाले पदों पर समयबद्ध भर्ती निकालने का वादा किया है। साथ ही विद्यार्थी मित्र सहित अन्य संविदा कर्मियों को नियमित करने और प्रदेश के स्थानीय बेरोजगारों को अधिक से अधिक मौका देने के लिए रास्ता निकालने का भी वादा किया है।
वैसे सभी मीडिया बंधुओं को पता है, पाँच साल तक संघर्ष किया है और केवल लाठिया मुकदमे के अलावा कुछ नहीं मिला। एक किताब हमने तिरासी पन्नों की रिलीज की है जो भाजपा का काला चिट्ठा है। सैकड़ों बेरोजगारों पे आज मुकदमे दर्ज है और ये लंबी लंबी बातें करते हैं। चवालीस लाख की मैं खुला चैलेंज अमित शाह और मोदी जी और वसुंधरा जी को देता हूँ, आप बेरोजगारों के जवाब दे दो। सवालों का हम हिंदुस्तान हम छोड़ देंगे, आप छोड़ के चले जाओ। आपका घोषणा पत्र अभी भी अधूरा है। पेज नंबर बीस, पहला पॉइंट, थर्ड पॉइंट और फोर्थ पॉइंट देख लीजिए। आपने कहा आरटीआई खत्म करेगा, आज तक खत्म नहीं हुआ। आपने कहा कि कंप्यूटर शिक्षक भर्ती निकालेंगे, वो नहीं निकाली। आपने कहा विद्यार्थी मित्रों को स्थायी करेंगे, वो नहीं की। और आपने कई वादे किए थे कि हम किराया माफ करेंगे, वो घोषणा पत्र उठा के देख लीजिए, मैं दूँगा उसकी प्रति कि उस घोषणा पत्र पेज नंबर बीस में स्पष्ट दिया है, वो घोषणा आज भी अधूरे है। ये कह रहे हैं अमित शाह जी आते हैं कि हम छब्बीस लाख बेरोजगारों को रोजगार दे दिया, वसुंधरा जी कहती है साठ लाख दे दिया, मदन लाल जी सैनी कहते हैं पच्चीस लाख दे दिया, और अभी Twitter पे उन्होंने चौवालीस लाख। पूरी भाजपा पार्टी स्पष्ट नहीं कर पाई कितना रोजगार दे दिया। इन लोगों ने केवल लाठीचार्ज किया है। और सबसे बड़ा आज मीडिया के सामने खुलासा करना जा रहा हूं, जिस प्रकार अहमदाबाद में भाजपा के नेता पकड़े गए पेपर लीक प्रकरण में, और मुझे विश्वास है कि राजस्थान में भी उनका हाथ है, क्योंकि तकनीकी सहायक भर्ती और सेकंड ग्रेड में पेपर आउट हुए और मीडिया के संवाददाताओं को गिरफ्तार किया गया।
अनिल जी, आपको याद होगा उपेंद्र यादव हमारे स्टूडियो में आए थे और यही कह के गए थे कि दोनों के घोषणा पत्र देखेंगे, उसके बाद तय करेंगे कि हम कहाँ का रुख करते हैं।
देखिए, बेरोजगारी भत्ता तो बीजेपी ने पाँच हजार रुपए तक देने की घोषणा की है प्रति माह, पर कांग्रेस ने साढ़े तीन हजार रुपए तक दी है।
जी,
तो ये बीजेपी ने लुभाने की कोशिश की है, लेकिन दूसरी बातें जो कांग्रेस ने की, खास तौर पे संविदा कर्मियों को नियुक्ति देना नियमित, और परीक्षा देने के लिए यातायात फ्री करना, यात्रा फ्री करना, और तीसरा जो भर्तियां जो खाली होती जाती है पोस्ट, उनकी नियमित क्रमबद्ध भर्ती करना।
वो जी।
ये तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें जो कांग्रेस ने इनकी बेरोजगारों की समस्याओं को एड्रेस किया है और शायद इसी की वजह से उनका झुकाव इधर हुआ है।
जी।
और ये जैसा संघ का दावा है, चार तीन चार हजार लाख लोग जो हैं उसके सदस्य हैं, अगर वो युवा हैं और वो एक साथ जुट गए तो कांग्रेस को इससे बड़ा फायदा होने वाला है। अगर ये बेरोजगार
अनिल, अनिल जी अगर आप देखें, क्योंकि अब बेरोजगार ने, बेरोजगारों ने जो है कांग्रेस को समर्थन देने की बात कही है। मैं, मैं लगभग चार, तीन चार महीने से देख रहा हूँ कि सबसे उद्वेलित वर्ग किसानों के बाद अगर कोई है तो बेरोजगारों का जो
जी
जी।
तबका है वो सबसे उद्वेलित है।
कई बार विधानसभा के बाद लाठीचार्ज हुआ लगातार,
और ये, ये ऐसा है कि जो किसानों के, किसान तो हमेशा पिसते ही रहता है, लेकिन ये बेरोजगारों का जो तबका है वो जिस हिसाब से अपने, अपने दुख दर्द को की, की बातें करता है, ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया। और ये अब संगठित हो रहे हैं, बेरोजगार जो है संगठित हो रहे हैं।
जी।
सबसे बड़ी बात है बेरोजगार संगठित हो रहे हैं। और बेरोजगारों को संगठित करने में के पहले जो आपने वायदे किए थे, इस वजह से जो वादे थे जो आप पूरे नहीं कर पाए, वो ज़्यादा, वो उसके बारे में ज़्यादा लोग बोल रहे हैं, ज़्यादा मुखर होकर के बोल रहे हैं, क्योंकि ये ऐसे वादे थे जो पूरे नहीं हुए और जिनको, जिनसे किए गए थे वो ज़्यादा, सबसे ज़्यादा वही बोल रहे हैं। और चूंकि वो बोल रहे हैं इस वजह से चुनाव का मुद्दा बन गया।
चलिए अपन वापस आते हैं। अब हॉट सीट, टॉप टेन सीट की बात कर रहे थे, पांच सीटों की हम चर्चा कर चुके हैं।
वो टॉप टेन सीट जी जी पांच सीट, यानी कि एक बार फिर दोहरा दें, झालरापाटन नंबर एक टॉप सीडेड, नंबर टू टोंक, नंबर तीन Udaipur गुलाब कटारिया वर्सेज गिरिजा व्यास, नंबर चार शांति धारीवाल वर्सेज प्रहलाद गुंजल, और नंबर पांच
अब जी जी। जी। हाँ। जी। जी।
पांचवा
प्रहलाद गुंजल और शांति धारीवाल की हमने चर्चा कर ली थी।
जी, आप अगर चर्चा का जो है वो ये है, वो सबसे ज़्यादा चर्चा में आज उसका कारण ये है कि वो राजधानी की सीट है, वो है
जी।
आदर्श नगर,
आदर्श नगर।
आदर्श नगर।
बिल्कुल वहां परनामी लड़ रहे हैं, अशोक परनामी जी।
आदर्श नगर में, आदर्श नगर में बहुत ही सबसे बढ़िया, तो मैं आपको बताऊं कि ऐसा संघर्ष बहुत दिनों बाद देखा गया है। और पिछले चुनाव से के जो 2013 के चुनाव से थोड़ा उसके बारे में उस वहाँ उस स्थिति को उस परिदृश्य में जाना जरूरी मैं इस वजह से समझता हूँ कि माहिर आज़ाद ने बहुत ज़बरदस्त चुनौती दी थी अशोक परनामी को उस समय, और मात्र सैंतीस सौ अड़तालीस वोटों से या सैंतीस सौ कुछ वोटों से वो हारे थे।
हाँ।
उसका कारण था कि वो आज जिस तरह से उन मशीनरी काम की है, उसके उनके पास इतने साधन नहीं थे जो आज रफ़ीक खान अपने लिए जो उपयोग में ला रहे हैं, मीडिया का भी उपयोग है, प्रचार का भी है।
जी।
और सबसे ज़्यादा मैंने जो देखा, मैं उसी इलाके में रहता हूँ, कि जो कार्यकर्ताओं की संख्या है वो पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा है। एक ही वर्ग के या एक ही
जी। अशोक परनामी काफी कठिन संघर्ष के सामने है।
तो बहुत कठिन संघर्ष में दिख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है जो वहाँ पर जो जहाँ एक तो इलाका है जो समृद्ध लोगों का थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड है। एक क्षेत्र है जो कहाँ जब अठारह से बीस हज़ार वोट है वहाँ, वो है कच्ची बस्ती, जो जवाहर नगर की कच्ची बस्ती, वो वहाँ काफ़ी आगे तक जाती है।
जब कच्ची बस्ती है बाईपास पे जो है पूरे जी।
वो कच्ची बस्ती के अंदर जो जो लोगों से वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। और कच्ची बस्ती के अंदर आप समझें कि चुनावी माहौल में तो लगभग आग ही लगी हुई है। और वही कच्ची बस्ती से के क्या का क्या रुख रहता है, वो परिणाम, अंतिम परिणाम वही देगा।
जी। एक मिनट, क्षमा करें।
रफीक खान के लिए हालाँकि जी।
देखिए, मैं इस आदर्श नगर सीट की एक बात बताता हूँ। यहाँ छियालीस हज़ार के ऊपर क्या पचास हज़ार के आसपास मुस्लिम वोट हैं, पचास साठ के बीच में, काफ़ी बड़ी संख्या में।
जी।
इसलिए और कांग्रेस को Jaipur में चूँकि तीन सीटों पर किशन पोल, हवा महल और आदर्श नगर में ज़बरदस्त मुस्लिम वोट हैं, इसलिए दो सीट देनी पड़ती है मुस्लिम बीजेपी के लिए आसानी से कोई मुस्लिम को खड़ा नहीं करना, क्योंकि कांग्रेस पूरे स्टेट में मुस्लिम वोटों को अपना दावा रखती है।
जी। जी।
तो राजधानी की तीन सीटों पर में से दो सीटों पर वो मुस्लिम कैंडिडेट देती है, हवा महल को छोड़ के उन्होंने इस बार अमीन कागजी को दिया किशन पोल से और यहाँ दिया रफ़ीक खान को आदर्श नगर से।
अमीन कागजी को दिया है किशनपोल से। जी। जी।
यहाँ ये माना जाता है कि जैसे ही मुस्लिम को खड़ा करती कांग्रेस, वहाँ हिंदू मुस्लिम हो जाता है वोटों में।
जी।
लेकिन फिर भी जो कांग्रेस का वोटर था वो कांग्रेस को देके आता है,
कमिटेड वोट्स मिलते हैं।
जी।
कमिटेड वोटर देके आता है। तो इसी वजह से चार हज़ार वोट से परिणामी जीते थे, साढ़े तीन हज़ार वोट, तीन हज़ार सात सैंतीस सौ वोट से, जब मोदी की हवा थी, मोदी की हवा थी।
जबकि जबकि अब ज़बरदस्त हवा थी, ज़बरदस्त हवा।
जी।
अब दो नेगेटिव बातें हैं। एक तो जो एंटी इनकम्बेंसी वसुंधरा राजे सरकार की, चूँकि ये प्रदेश अध्यक्ष रहे लंबे समय तक, इसलिए इनकी भी वैसी ही एंटी इनकम्बेंसी है, ये सरकार के पार्ट एंड पार्सल माने जाते हैं।
जी। जी।
दरअसल हुक्म तो इन्हीं का चलता था, आईएएस भी अफसर भी इन्हीं का हुक्म, वसुंधरा राजे का हुक्म मान के काम करते थे, आज भी चल रहा होगा, ठीक है ना, अशोक महान मैं उनको कहता हूँ।
आ, आज भी चल रहा है। आज भी चल रहा है।
तो अब उसमें ये हुआ, खास बात ये हुई, हाँ, अब उसमें खास बात ये हुई, जो नया डेवलपमेंट हुआ वो ये हुआ कि एक तो कच्ची बस्ती अपनी वादा खिलाफी से बहुत ही एग्रेसिव हो रही है इस वक्त, और दूसरा ये हुआ कि रफीक पान खान का चुनाव प्रचार की कमान हिंदुओं के हाथ में है,
अशोका द ग्रेट.
जी।
जी।
जिसमें फोर्टी के पदाधिकारी शामिल हैं, अग्रवाल जी शामिल हैं, और दूसरे जैन समाज के लोग शामिल हैं, बहुत सारे जौहरी शामिल हैं।
अग्रवाल।
क्योंकि रफीक खान का जो व्यवहार है, बिजनेस का लेन देन है, वो जवाहरात के, खुद जवाहरात के बिजनेस में,
जी उसका उसका एक कारण और है उनकी जो वाइफ है वो भी हिंदू परिवार से है मंजू।
हाँ, पत्नी हिंदू है, प्लस उनका सारा व्यवहार जवाहरात का वो हिंदुओं के साथ में है, जो उसी इलाके के हैं, खासतौर पे जौहरी बाजार के हैं।
जी। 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 व्यापारी वर्ग है जो व्यापारी वर्ग है और जो जी।
तो वो व्यापारी वर्ग जिनसे उनका लेन देन का व्यवहार है कई सालों से, उनके परिवार का, उनके पिताजी का, वो सारे लोग जो हैं वो हिंदू मुस्लिम नहीं मान रहे, वो रफीक खान के साथ अपने व्यवहार को, रफीक खान के व्यवहार को, उनके प्रति व्यवहार को, उसको मद्देनजर रख के उनका साथ दे रहे हैं।
जी।
तो बीजेपी अगर इसको हिंदू मुस्लिम कर देती चुनाव को तो परिणामी थोड़े कंफर्टेबल हो जाते, पर वो हो नहीं पाया। और इसमें हिंदू समाज के लोगों का बड़ा योगदान है कि उन्होंने कमान संभाली और रफीक खान का चुनाव प्रचार और चुनाव प्रबंधन काफ़ी हद तक हिंदू समाज के लोगों के हाथ में है, जवाहरत के व्यापारियों के हाथ में है, फोर्टी के अधिकारियों के हाथ में है, पदाधिकारियों के। इसलिए अब ये चुनाव कांग्रेस वर्सेस बीजेपी होगा, कांग्रेस वर्सेस बीजेपी होगा या प्रतिपक्षी पार्टी बनाम सत्तारूढ़ पार्टी होगा।
जी।
रफ़ीक खान रफ़ीक खान ने अपने ही लोगों को, जो कांग्रेस के और लोग हैं जो टिकट मांग रहे थे इस इस क्षेत्र से, इस चुनाव क्षेत्र से, उनको जब वो लगा ये तो रफ़ीक खान तो पैराशूट कैंडिडेट होकर के आए हैं, तो अब उन्होंने सबूत के अंदर पिछले पाँच महीने के अपने संपर्क कार्यक्रम का उन्होंने बताया कि उन्होंने कहाँ से कहाँ कहाँ कैसे कैसे पाँच महीने से ये काम कर रहे हैं और उस चुनाव में लड़ना चाह रहे थे, इसका उन्होंने पूरा प्रमाण दिया।
इसमें सत्तारूढ़ पार्टी की
तो उसके बाद थोड़ा सा विश्वास बना है उनके प्रति और जो जो समर्थकों की या सपोर्टर्स की जो संख्या होनी चाहिए, संख्या बल जो होना चाहिए, उसमें भी काफ़ी वृद्धि हुई है।
जी।
नहीं, साधन संपन्न भी है, दोनों दोनों तरफ से ताकत लग रही है।
दोनों तरफ से ये दोनों तरफ से शायद किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में सबसे ज़्यादा पैसा कहीं खर्च हो रहा है तो शायद आदर्श नगर में हो रहा होगा।
जी।
जी नहीं, और मैं इसमें ये खास बात ये भी है कि देखिए, जब चुनाव मंडा था तब में और आज में दोनों में बहुत फर्क आ गया जमीन आसमान का
जी चलिए,
जी
स्थिति में। रफीक खान तो बिल्कुल हाशिए में थे चुनाव में जब उनका टिकट मिला तब।
जी।
भाषी में थे और हम भी जानते नहीं थे, यही बात थी कि कहाँ से रफीक खान आए हैं, कौन है, कभी शक्ल नहीं देखी उनकी।
हाँ, कहाँ से रफीक खान आ गए और लेकिन वो जो है उन्होंने मुख्य चुनाव में आ गए, वो टक्कर में आ गए और उन्होंने अशोक परनामी को कड़े संघर्ष में डाल दिया।
जी।
इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती।
जी।
और अशोक परनामी के खुद के बीजेपी के लोग भी खिलाफ हैं उस इलाके के, क्योंकि वो प्रदेश अध्यक्ष हो गए थे, बड़े स्टालवर्ड हो गए थे, तो नीचे बरगद की छाया के नीचे घास नहीं उगती है।
इस सीट के लिए एक बात अनिल जी, मैं चूंकि वहाँ उस इलाके में रहता हूँ, उस वजह से आप कहो, दर्शकों को मैं शेयर करना चाहूँगा। उस इलाके में मैं आपको बता रहा हूँ कि Jaipur की सभी सीटों पर सट्टा बाजार सक्रिय रहता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सक्रिय इस सीट पर है और इसमें दोनों प्रत्याशियों के भाव करीब करीब बराबर है। तो करीब कोई कभी एक पैसा, कभी दो पैसा, कभी तीन पैसा, हर हर घंटों में वो बदलता रहता है।
जी,
लेकिन संघर्ष की ऐसी स्थिति और सट्टा बाजार का इतना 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 फ्लक्चुएशन मैंने पहली बार Jaipur की किसी सीट में देखा है।
फ्लक्चुएशन
जी।
जी चलिए, लेकिन ये भी एक हॉट सीट है, इसमें कोई दो राय नहीं। अशोक परनामी खड़े हो गए इसलिए हॉट हो गई वो तो,
दो
जी।
पर रफीक खान संघर्ष में ले आए तो कांटे की टक्कर टक्कर हो गई इस पर।
नजर कांटे में ले आए उसको। जी।
एक मैं समझता हूँ बीडी कल्ला की सीट को मानना चाहिए हमको।
बीडी कल्ला की सीट है।
जी।
बीडी सल्ला का कल्ला का टिकट कटा, उनके समर्थकों ने जिस तरह प्रदर्शन किया, उसके बाद जिस तरह का वहाँ ड्रामा हुआ जबरदस्त, और चूंकि बीडी बीडी कल्ला पर यह आरोप लग गया कि उन्होंने भारत माता की जय रुकवाई, बीजेपी इसको ले उड़ी आरोप को, और बीडी कल्ला को
जी। जी।
यशपाल गहलोत की जगह टिकट दिया गया, यशपाल गहलोत को दूसरी सीट पर भेजा गया, उनको फिर वहाँ से कन्हैयालाल झंवर की को एडजस्ट करने के लिए फिर काटा गया।
उनका वहाँ से भी टिकट कट गया। जी।
तो माली समाज उद्वेलित, अग्रेसिव और शायद बीजेपी के साथ गोपाल गहलोत भी वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। तो वो एक हॉट सीट है। वहाँ वो साले बहनों ही हैं दोनों, गोपाल जोशी बीजेपी से लड़ रहे हैं जो, और बीडी कल्ला।
जी। बीडी कल्ला।
गोपाल जोशी बहुत उम्रदराज हो गए, पिचासी साल की उनकी उम्र है, अपने होटल से नीचे बहुत कम कदम रखते हैं वो।
जी।
और कल्ला जी बहुत सक्रिय व्यक्ति रहे हैं, वो सही हैं, लेकिन सहज और सरल व्यक्तित्व को भी इस बार के टिकट वितरण ने कंट्रोवर्सी में डाल दिया। तो एक समाज उनके खिलाफ हो गया, तो बाकी सारे समाज उनके साथ यूनाइट हो रहे हैं, कंसोलिडेट हो रहे हैं, ये भी फायदा उनको हो रहा है इसका।
जी।
तो एक सहानुभूति की लहर का फायदा उनको मिल सकता है बीडी कल्ला को, मुझे ऐसा लगता है।
जी।
देखिए, बीडी कल्ला और गोपाल जोशी जैसे दोनों ब्राह्मणों के एक तबके से आते हैं, उसी वो वहाँ पर कई जैसे अभी इस चुनाव में देखा गया, ये जाट सीट है, ये गुजर सीट है, ये ब्राह्मण सीट है, ये ये अग्रवालों की सीट है, ये महेश्वरी की सीट, ये सब देखा जा रहा है।
जी। हम्म।
पा, पाली के अंदर जो है, पाली शहर की जो सीट है वो ओसवालों की सीट कहते हैं, वो ओसवालों की सीट है।
हाँ बिल्कुल, पर कांग्रेस ने दिया ओसवाल को
जी।
तो ये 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 सब ये सब इसके अलावा जोधपुर जोधपुर के अंदर भी है, जोधपुर के अंदर भी संघर्ष की स्थिति, तो ये जो संघर्ष की स्थिति बन रही है वो वर्ग प्रमुख की सबसे बड़ी बात।
अलग किस्म का टिकट दिया बिल्कुल
अब वहाँ पर बड़ा बड़ी दिलचस्प स्थितियाँ देखी जा रही है, वो ये है कि साहब एक समाज को एक समाज को के दो प्रत्याशी वहाँ खड़े हुए। अब एक की उम्र है पचासी साल, एक अड़सठ पार कर चुके हैं, सड़सठ अड़सठ पार कर चुके हैं। तो ये देखा जा रहा है ये कौन लंबी सेवा देने वाला है और कौन
जी। वो तो खैर अब होता है कंसिडरेशन उम्र
ये ये
जी
का होता ही है
उम्र का
जी।
जी।
कंसिडरेशन है, उम्र का
इसके अलावा एक और हॉट सीट मैं समझता हूँ सांगानेर,
जी।
सांगानेर,
घनश्याम तिवाड़ी।
जी बिल्कुल।
सांगानेर बहुत बड़ी,
घनश्याम तिवाड़ी बीजेपी के विधायक थे, पांच साल उन्होंने संघर्ष किया वसुंधरा राजे के खिलाफ, पार्टी से अलग हुए, भारत वाहिनी पार्टी बनाई, उसके प्रदेश अध्यक्ष हैं, और उन्हें फंसाने के लिए महापौर को उतारा गया Jaipur के अशोक लाहोटी को, और कांग्रेस ने पुष्पेंद्र भारद्वाज को उतारा जिसने पांच साल जबरदस्त मशक्कत की है, छात्र नेता, युवाओं की अच्छी फौज है।
अशोक लाहोटी को। जी। और युवाओं के बीच में बहुत अच्छी उसकी एक बहुत अच्छी फौज है उनके पास।
तो घनश्याम तिवाड़ी भी एक तरह से इसमें एक संघर्ष में फंस गए। तो ये सातवीं छठी जो भी आप समझें, ये हॉट सीट एक ही है। फिर एक हॉट सीट मैं गोलमा देवी की मानता हूँ,
जी।
वो कहाँ
सपोटरा,
सपोर्ट।
सपोटरा से
रमेश मीणा के सामने कांग्रेस के प्रतिपक्ष के जो उप सचेतक थे, उप मुख्य सचेतक रमेश मीणा और किरोड़ीलाल मीणा में छत्तीस का आंकड़ा है।
बिल्कुल। जी रमेश मीणा।
दोनों एक दूसरे को फूटी आंखों देखना नहीं चाहते और संघर्ष भी हुआ दोनों में, और इसलिए कांग्रेस के रमेश मीणा के खिलाफ इस बार डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने, जो कि राज्यसभा में सांसद हैं, खुद मैदान में नहीं उतरे, लेकिन वो एक तरह से खुद ही मैदान में उनकी पत्नी गोलमा
संघर्ष भी हुआ था।
जी जी।
देवी तीसरी बार चुनाव लड़ रही हैं। पहले दो बार विधायक रही, लेकिन दोनों बार अलग अलग सीट से रही। एक बार महुआ से रही, दूसरी बार राजगढ़ से रही, तीसरी बार अब वो सपोर्टर लड़ रही हैं।
लेकिन आप दे, आपने देखा होगा कि प्रभाव क्षेत्र बदलते ही कितना फ़र्क हो जाता है कि पिछले बार गोलमा वहाँ राजगढ़ में पराजित हुई थी, जीती थी और दूसरी जगह हारी थी।
राजगढ़। नहीं, जीती था जीती थी।
जी।
एक जगह से जीती थी, एक जगह से हारी थी वो।
नहीं, दूसरे काम चुनाव लड़ा गोलमा ने।
दो उसके पहले दो चुनाव लड़ा था उनमें से।
दोनों नहीं, जीती थी वो तो चुनाव।
जीती थी।
तो
वो तो अशोक गहलोत जब सीएम थे तब मंत्री थी, तब चुनाव जीती थी।
जी।
तो ये
जी।
तो
जो प्रभाव प्रभाव क्षेत्र है वो जी
किरोड़ीलाल जी ने जब दो जगह चुनाव लड़ा था, टोडा भीम और एक जगह से और,
जी।
हाँ
वहाँ तब एक जगह हारे थे।
तब वो एक जगह से हारे थे, एक जगह जीते।
तब वो एक जगह से हारे थे।
जी।
तो प्रभाव प्रभाव क्षेत्र जो है वो उसके बदलते ही जो है
तब वो टोडा भीम से जीते थे। उस वक्त वो हारे थे वहाँ से सवाई माधोपुर से, और टोडा भीम से जीत गए थे।
सवाई माधोपुर टोडा भीम से जीते थे।
जी।
तो ये प्रभाव क्षेत्र जो इस तरह से बदलता है वो उसके उसका भी तो ऐसा नहीं कि एक एक सीट पे आपका ध्यान गया है कि नहीं मुझे, लेकिन मैं उसकी ओर इस कई कारणों से देखना चाह रहा हूँ।
वो प्रभाव तो किरोड़ीलाल मीणा का है।
आप Alwar ज़िले के की जो तिजारा की सीट है वहाँ पर जो Alwar के अंदर जो हम लोगों ने दो हत्याएँ हुई हैं, मॉब लिंचिंग हुई है, वो
जी,
गौकशी के मामले, कशी जी।
गो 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 तस्करी को लेकर के, वहाँ बिल्कुल माहौल अलग किस्म का है। और वहाँ उस जगह से को देखना हमें, Alwar हमें पहुँचना जरूरी इस वजह इस कारण मैं मानता हूँ अनिल जी, क्योंकि उपचुनाव जहाँ हुए उस उपचुनाव के अंदर सारी सीटों के अंदर भाजपा हारी थी।
बीजेपी हार गई।
जी।
और तिजारा के अंदर जहाँ पर पिछले बार दुरू मियाँ तीसरे स्थान पर रहे थे, वहाँ भी बीजेपी को पराजय देखनी पड़ी।
देखिए, अब मैं आपको नई बात बताता हूँ। पिछली बार वहाँ पर तैयब हुसैन के बेटे खड़े हुए फजल, वो हुए थे समाजवादी पार्टी से,
अभी भी है
अभी बसपा से हैं।
जी।
बसपा से, पार्टी बदली है लेकिन लेकिन
मेरे क्या पार्टी बदल दी उन्होंने, ठीक है ना।
जी।
मौजूदगी उनकी है।
तैयब हुसैन वैसे हरियाणा में बेस्ड है, तैयब हुसैन राजस्थान में मंत्री रहे, हरियाणा में मंत्री रहे, पंजाब में मंत्री रहे, ठीक है ना।
जी, पंजाब मंत्री है, तीन जगह से सा, सांसद भी रहे वो।
उनके बेटे, हाँ उनके बेटे हैं वो, हाँ तावड़ू से।
हाँ,
तो वो जो वहाँ पे फोर एंगुलर फाइट हो रही है इस वक्त, संदीप दायमा जो नगर परिषद के अध्यक्ष हैं वहाँ के भिवाड़ी के, वो बीजेपी के टिकट पे चुनाव लड़ रहे हैं। संदीप यादव जो बीजेपी की सरकार में राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त युवा बोर्ड के अध्यक्ष थे, वो बगावत करके चुनाव लड़ रहे हैं।
अध्यक्ष थे।
ये तैयब हुसैन के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं। ध्रुव मियां कांग्रेस के स्टॉलवर्ड मंत्री रहे, कैबिनेट मंत्री रहे।
तो तो ये तो बात है ना कि ये हॉट सीट तो बनी गई अपने ये भी
हाँ, तो ये हॉट सीट, ये भी एक फोर एंगुलर फाइट है यहाँ पे, और दो बीजेपी के लोग लड़ रहे हैं, दो मुस्लिम लड़ रहे हैं,
चलिए चलिए हाँ।
तो बस
ये अलग थे दोनों, संदीप दायमा संदीप यादव लड़ रहे हैं, और उधर ध्रुव मियां और वो दो मुस्लिम लड़ रहे हैं, फजल हुसैन।
फजल हुसैन।
तो चार लोग हो गए एक तरह से।
जी। जी जी।
और ये अगर फोर रेगुलर होगी तो कह नहीं सकते कौन जीतेगा, लेकिन इस बार दुरू मियां काफी सॉफ्ट हैं, सॉफ्ट हिंदुत्व को उन्होंने मंदिर से शुरुआत की अपनी, अपने चुनाव अभियान की।
जी।
ये खास बात है, पहली बार ऐसा किया उन्होंने अपने तीस चालीस साल के करियर में मंदिर से शुरुआत की अपने चुनाव अभियान की।
जी।
तो ये फोर एंगुलर फाइट है। और अभी Sandeep Dayma versus Sandeep Yadav versus Tayyab Hussain versus Tayyab Hussain के बेटे फजल हुसैन वर्सेज दुरुमिया।
चलिए समय कम है, एक सीट मैं कहूँगी पोकरण, जहाँ दो धर्मगुरु आमने सामने हैं, काफी हॉट बनी हुई है, उस पर आप लोगों का क्या कहना है?
जी, वो साले मोहम्मद गाजी फकीर के बेटे लड़ रहे हैं कांग्रेस के टिकट पर, और बीजेपी ने वहां के महंत
जी।
प्रदीप
प्रकाशपुरी,
जी।
प्रदीप पुरी को
प्रदीपपुरी, उनको उतार दिया।
जी।
मैं प्रदीप पुरी को उतारा है,
और वहीं पर वो चर्चा हुई थी मेरे ख्याल से योगी आदित्यनाथ की, कि उन्हें कांग्रेस को या अली और हमको बजरंग बली, है ना।
और हाँ, बजरंगबली मुबारक।
तो वहाँ एक धर्म धार्मिक आधार पर वोटों का पोलराइजेशन करने की कोशिश की गई, और चूंकि वो एक धर्मगुरु के बेटे हैं, वो एक धर्मगुरु हैं, तो अब वो क्या चुनाव हिंदू वर्सेज मुस्लिम होगा या चुनाव कांग्रेस वर्सेज बीजेपी होगा, ये बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह है।
जी जी। जी। जी।
पर पोकरण की सीट पर सबकी नजर रहेगी, क्योंकि पोकरण वैसे भी देश के इतिहास का एक बड़ा महत्वपूर्ण कस्बा है, परमाणु विस्फोट के कारण, वहाँ की उपलब्धि के कारण और पाकिस्तान से सटी सीमा के कारण पोकरण बहुत महत्वपूर्ण है। और गाजी फकीर जो उनके पिता हैं साले मोहम्मद के, उनका फतवा सिंध तक चलता है, पाकिस्तान तक चलता है उनका फतवा, ठीक है ना।
जी।
और इधर जो है ये धर्मगुरु है, इनको भी वहां पर हजारों लाखों लोग मानते हैं प्रकाशपुरी को। तो अब ये एक विचित्र किस्म का चुनाव हो गया।
लेकिन उसका आधार धर्म ही
अगर धर्म होगा तो
धर्म धर्म के आधार धर्म के आधार पर वोट मांगे जा रहे हैं।
जी।
एक सीट पे जगह आप क्या आपकी नज़र गई राखी जी, नील जी, आपकी नज़र जा रही है कि नहीं, मैं नहीं सकता, लेकिन मेरे को आपको एक सीट की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करने की कोशिश करूंगा, वो है पीपलदा की सीट।
जी।
हाड़ौती में पीपलदा की सीट है, जहां पर ममता शर्मा
बीजेपी टिकट से लड़ रही है।
जो भी जी।
बीजेपी की टिकट से लड़ रही हैं। ममता शर्मा विधायक रह चुकी हैं, बूंदी से विधायक रह चुकी हैं। अपने पुत्र के लिए, समृद्धि के लिए उन्होंने बूंदी से टिकट मांगा था और जब टिकट नहीं दिया गया तो नाराज़गी दिखाते हुए वो भाजपा में चली गई, भाजपा में चली गई और भाजपा में उन्होंने अब जो मोर्चा लिया है उनके
जी।
एक दिन पहले कहीं अगले दिन टिकट मिल गया।
साथ।
जी।
और सबसे बड़ी बात है, पीपलदा साधारण सीट है, उस पर कांग्रेस ने एक जो अपना प्रत्याशी उतारा है वो Kota का सांसद रह चुका है और दो तीन बार का विधायक रह चुका है और कांग्रेस की जब सरकार थी तब विधानसभा
जी।
विधानसभा उपाध्यक्ष, जी जी,
उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं और मीणा संप्रदाय से हैं, तो जनरल
जी।
हिंडौली से भी जीते हैं, देवली से भी जीते हैं, सांसद भी रहे हैं Kota के, नैनवा से भी,
सीट है और कई सीट कई तो नैनवा से भी जीते हैं और ये पिछले बार उन्होंने चुनाव लड़ा था तो बिल्कुल उन्हें कहाँ अब वो Kota जिले के रहने वाले उन्हें टोंक भेज दिया गया था। खैर, लेकिन वो पीपलदा में जो उनके वो उनकी बड़ी साधारण बहुत आम और लोगों का ये कहना था ये सीट तो रामनारायण ले जाएंगे, लेकिन जैसा ही ममता शर्मा का प्रवेश हुआ वहाँ पर बिल्कुल भूचाल सा आ गया। अब वहाँ पर यह है कि स्थानीय लोगों को बिल्कुल कतई उम्मीद नहीं थी कि ममता शर्मा वहाँ आ सकती, क्योंकि ममता शर्मा का, का पीहर जो है
बूंदी की हैं उनके
बूंदी की है जी।
उनका पीहर तो Kota का है, लड़ती वो तो उनके उनके जो ससुर थे वो भी बूंदी से विधायक रहे, मंत्री भी रहे, वसुंधरा शर्मा, तो उसी से।
मंत्री रहे ब्रजसुंदर शर्मा। जी, और खुद राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रही, राष्ट्रीय महिला महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष रही।
लेकिन राष्ट्रीय महिला हाँ हाँ काफ़ी सुलझी हुई महिला हैं, लेकिन उन्हें अपना राजनीतिक भविष्य कुछ डगमगाता सा नजर आया तो उन्होंने इतनी बड़ी कोई ये परिवार हमेशा कांग्रेस से जुड़ा हुआ था।
जी।
ये अचानक ममता का वहाँ जाना लोगों को ना तो कांग्रेस के लोगों को बड़ा मतलब बचा नहीं पा रहे थे
पचा नहीं पा रहे। जी, बीजेपी के लोग भी नहीं
जी।
और अब वो जहाँ पहुंची है वो भाजपा के लोग नहीं बचा पा रहे।
बचा पा रहे। जी।
जी, चलिए समय की बहुत कमी है, चर्चा जारी रहेगी।
तो ऐसे पशु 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 पड़ेगी।
टॉप टेन की बात हुई थी, हम शायद काफी आगे तक चले गए। आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद इस सार्थक चर्चा के लिए।